Welcome to next exam. आज है 1 सितंबर 2022 और 1 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में मलेशिया ने किस दिन अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया है? तो मलेशिया का स्वतंत्रता दिवस हर साल 31 अगस्त को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मलेशिया का स्वतंत्रता दिवस 31 अगस्त को मनाया जाता है, तो ये है मैप में मलेशिया। मलेशिया की कैपिटल क्या है? कुआलालंपुर। मलेशिया की करेंसी क्या है? मलेशियन रिंगिट। और मलेशिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? इस्माइल साबरी याकूब। कौन है? इस्माइल साबरी याकूब। अच्छा, अगस्त का मंथ कंप्लीट हो गया है, तो अगस्त में जितने भी इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे यहाँ पे बिल्कुल सीक्वेंस में लिखे हैं। मैं आपको एक बार फिर रिवाइज कराता हूँ। अगर ये आपको याद हो गए हैं तो आप मेरे साथ साथ बोलिए। 1 अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस मनाया गया था। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि ट्रिपल तलाक बिल 1 अगस्त को आया था और 1 अगस्त को ही वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया जाता है। 2 अगस्त को पिंगली वेंकैया की 146वीं जयंती मनाई गई। क्यों मनाई जाती है? क्योंकि इनको भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइनर कहा जाता है। जो हमारा नेशनल फ्लैग है उसका प्रारंभिक डिजाइन इन्होंने तैयार किया था और इस बार इनकी जयंती पर एक स्मारक डाक टिकट भी जारी किया गया। 5 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस मनाया जाता है। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? जापान का शहर है हिरोशिमा, यहाँ पे अमेरिका ने एटम बम गिराया था और कब गिराया था? 6 अगस्त को, इसीलिए 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है। और नागासाकी पे 9 अगस्त को गिराया था, तो इसलिए नागासाकी दिवस 9 अगस्त को मनाया जाता है। 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस और राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस मनाया जाता है। 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन दिवस मनाया जाता है। 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस और नागासाकी दिवस मनाया जाता है। 10 अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस मनाया गया। 10 अगस्त को ही वर्ल्ड लायन डे मनाया गया। 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया। और अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस पर हर बार मैंने आपको बताया है कि राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है। 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद जी की जयंती होती है, इसीलिए 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। अब आप कंफ्यूज मत होना, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस 12 अगस्त को और राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को।
अच्छा, विश्व हाथी दिवस ये 12 अगस्त को मनाया गया और विश्व हाथी दिवस पर मैंने आपको दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार बताए हैं। इंडिया में प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में आया और प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में लॉन्च हुआ। अच्छा, विश्व संस्कृत दिवस भी 12 अगस्त को मनाया गया। 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया गया। 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस मनाया गया। ये पहली बार विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस 14 अगस्त को मनाया जाता है। वैसे पाकिस्तान का स्वतंत्रता दिवस भी 14 अगस्त को मनाया जाता है। 16 अगस्त को बेनिंगटन बैटल डे मनाया गया। 17 अगस्त को पारसी नववर्ष मनाया गया और इसे क्या कहते हैं? नव रोज। नव का मतलब होता है नया और रोज का मतलब होता है दिन। अच्छा, इंडोनेशियाई स्वतंत्रता दिवस भी 17 अगस्त को मनाया गया। 19 अगस्त को विश्व मानवतावादी दिवस और विश्व फोटोग्राफी दिवस मनाया गया। 20 अगस्त को विश्व मच्छर दिवस मनाया गया। 21 अगस्त को विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस और आतंकवाद के पीड़ितों का अंतर्राष्ट्रीय स्मरण और श्रद्धांजलि दिवस मनाया गया। 23 अगस्त को दास व्यापार और उसके उन्मूलन के स्मरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 24 अगस्त को विश्व गुजराती भाषा दिवस मनाया गया। ये इंपॉर्टेंट है, विश्व गुजराती भाषा दिवस ये 24 अगस्त को मनाया गया। 26 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय डॉग दिवस और महिला समानता दिवस मनाया गया। 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस और परमाणु परीक्षण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। राष्ट्रीय खेल दिवस ये हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद जी के जन्मदिन पर मनाया जाता है। अच्छा, 23 अगस्त को राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस मनाया गया। तो ये अगस्त के इंपॉर्टेंट डे हैं कि ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महाराष्ट्र में कहाँ दिव्यांग पार्क का उद्घाटन किया गया है? तो महाराष्ट्र में नागपुर में दिव्यांग पार्क का उद्घाटन किया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने महाराष्ट्र के नागपुर में एक दिव्यांग पार्क का उद्घाटन किया है। ये उद्घाटन हुआ क्यों है? दिव्यांग व्यक्तियों की सहायता के लिए। अच्छा, नागपुर से रिलेटेड अभी एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बताया था और मैंने आपको बताया था कि ये महाराष्ट्र में इकलौता ऐसा शहर है नागपुर जहां ये उत्सव मनाया जाता है। क्या था उसका नाम? मारबत उत्सव। सिर्फ नागपुर में मनाया जाता है। याद रखिए, जब भी नागपुर का नाम सुने मारबत उत्सव माइंड में क्लिक करना चाहिए। और क्यों मनाया जाता है ये भी मैंने आपको बताया था।
नागपुर को दुष्ट आत्माओं के हमले से बचाने के लिए ये मारबत उत्सव नागपुर में मनाया जाता है। अच्छा, महाराष्ट्र में अभी दही हांडी को खेल का दर्जा दे दिया गया है। और महाराष्ट्र में एक इंटरनेट रेडियो लॉन्च हुआ था, उसका नाम क्या था? रेडियो दक्ष। रेडियो दक्ष नाम का भारत का पहला इंटरनेट रेडियो महाराष्ट्र के नागपुर में ही लॉन्च हुआ था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कृषि मजदूरों के बच्चों के लिए विद्या निधि योजना का विस्तार किया है? तो अभी कर्नाटक ने कृषि मजदूरों के बच्चों के लिए विद्या निधि योजना का विस्तार किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। विद्या निधि योजना, इसमें क्या होता है, मजदूरों के बच्चों को एसबीआई से एजुकेशन लोन दिया जाता है और बहुत कम इंटरेस्ट रेट पर दिया जाता है, जिससे कि उनकी एजुकेशन प्रॉपर चल सके। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक सरकार ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए ऐसा आउटरीच के साथ समझौता किया। एसबीआई ने स्टार्टअप के लिए समर्पित पहली शाखा कर्नाटक के बेंगलुरु में खोली है। ये स्टार्टअप्स के लिए डेडिकेटेड ब्रांच है और बेंगलुरु में खुली है। अभी कर्नाटक ने खिलाड़ियों को दो प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है। गाय गोद लेने के लिए पुण्य कोटि दत्तू योजना को शुरू करने वाला पहला राज्य कर्नाटक बना है और स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ अभी कर्नाटक में हुआ है। कर्नाटक का एक गाँव है मट्टूर। ये पूरे देश में इकलौता ऐसा गाँव है जहाँ बोलचाल की भाषा में संस्कृत बोली जाती है। कर्नाटक के दो डांस याद रखने हैं, एक है यक्षगण और दूसरा है डोलू कुनीता। अच्छा, कर्नाटक में कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क। ये कर्नाटक के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभिजीत सेन का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो अभिजीत सेन ये एक अर्थशास्त्री थे और अभी बहत्तर वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये थे अभिजीत सेन, ये एक प्रसिद्ध अर्थशास्त्री थे और 2004 से 2014 तक ये योजना आयोग के सदस्य रहे थे। पहले योजना आयोग था, उसे खत्म किया गया और उसकी जगह अब नीति आयोग बनाया गया है। तो जो अभी नीति आयोग है इसकी जगह पहले योजना आयोग हुआ करता था। तो ये 2004 से 2014 तक योजना आयोग के सदस्य भी रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने किसे आईएमएफ में भारत का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है? तो कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने अभी आईएमएफ में भारत का कार्यकारी निदेशक कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम को नियुक्त किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसकी स्थापना कब हुई?
1945 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और इसकी प्रेजेंट टाइम पे एमडी कौन है? क्रिस्टलीना जॉर्जिएवा। कौन है? क्रिस्टलीना जॉर्जिएवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टाटा स्टील ने कहा स्टील प्लांट स्थापित करने के लिए पंजाब सरकार के साथ समझौता किया है? तो अभी टाटा स्टील ने पंजाब के लुधियाना में स्टील प्लांट स्थापित करने के लिए पंजाब सरकार के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब पंजाब तो ये है मैप में पंजाब। पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? भगवंत मान। और पंजाब के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। पंजाब में एक विधायक एक पेंशन स्कीम लागू की गई। पंजाब के खेल विभाग ने 29 अगस्त को खेड़ मेला का आयोजन किया। अभी पंजाब सरकार ने फ़िज़िकल स्टाम्प पेपर को पूरी तरह खत्म कर दिया है और इसकी जगह ए स्टाम्प लाए गए हैं। अच्छा पंजाब की शिक्षा बोर्ड ने सिख इतिहास की तीन किताबों पर प्रतिबंध लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में थाईलैंड में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी थाईलैंड में भारत के राजदूत के रूप में नागेश सिंह को अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये है नागेश सिंह। ये 1995 बैच के इंडियन फॉरेन सर्विस के अधिकारी हैं और अब इनको थाईलैंड में भारत का राजदूत अपॉइंट किया गया है। अब थाईलैंड तो ये है मैप में थाईलैंड। थाईलैंड की कैपिटल क्या है? बैंकॉक। थाईलैंड की करेंसी क्या है? थाई बहत। और थाईलैंड के अभी प्राइम मिनिस्टर कौन थे? प्रयुत चान ओ चा। इनको वहाँ के कोर्ट ने सस्पेंड कर दिया है। इनकी अधिकतम कार्यकाल की सीमा पूरी हो गई थी, इसलिए थाईलैंड के कोर्ट ने इनको सस्पेंड कर दिया है। अच्छा एक नाम यहाँ पे लिखा है विक्रम दोरई स्वामी। ये यूके में भारत के उच्चायुक्त बने हैं। एक नाम ये लिखा है प्रणय कुमार वर्मा, ये बांग्लादेश में भारत के उच्चायुक्त बने हैं। अच्छा विक्रम दोरई स्वामी, ये मैंने आपको बताया, ये यूके में भारत के उच्चायुक्त नियुक्त हुए। क्रेडिट सुइस ने सीएफओ के रूप में दीक्षित जोशी को नियुक्त किया है। एनआईआई के निदेशक के रूप में देवाशीष मोहंती को नियुक्त किया गया। सुरक्षा बल के महानिदेशक के रूप में प्रवीण छाबड़ा को नियुक्त किया गया है। राजेश वर्मा को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का सचिव नियुक्त किया गया है और बजाज इलेक्ट्रिकल्स ने अनुज पोद्दार को एमडी एंड सीईओ के रूप में पदोन्नत किया है। अच्छा अलकेश शर्मा संयुक्त राष्ट्र की उच्च स्तरीय इंटरनेट पैनल में नियुक्त हुए हैं। ये अभी रिसेंट जो अपॉइंटमेंट हुए हैं वो मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में एक विशाल दवा पार्क बनेगा? तो अभी आंध्र प्रदेश में एक हज़ार करोड़ रुपए की लागत से एक विशाल दवा पार्क बनेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा आंध्र प्रदेश तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंद्रन।
जब भी आप आंध्र प्रदेश का नाम सुनते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन माइंड में आना चाहिए कि भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। अभी आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में महात्मा गांधी की 23 फीट ऊँची भित्ति प्रतिमा का अनावरण विश्वभूषण हरिचंद्रन ने किया है। आंध्र प्रदेश सरकार ने एनआईएसजी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। कृषि अवसंरचना कोष के उपयोग में आंध्र प्रदेश टॉप पर रहा और फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट लागू करने का निर्णय अभी आंध्र प्रदेश सरकार ने लिया है। अच्छा, अभी आंध्र प्रदेश से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बताया था। आंध्र प्रदेश ने जो विनाइल के बैनर होते हैं उन पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। एक्चुअल में आंध्र प्रदेश का टारगेट है कि आंध्र प्रदेश 2027 तक पूरी तरह प्लास्टिक मुक्त हो जाए, इसलिए आंध्र प्रदेश ने विनाइल के बैनर्स पर प्रतिबंध लगाया है। अच्छा, आंध्र प्रदेश पूरे देश में फलों का सबसे बड़ा उत्पादक है, ये याद रखना है। सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक उत्तर प्रदेश है, चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक महाराष्ट्र है और मछलियों का सबसे बड़ा उत्पादक तमिलनाडु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मर्सिडीज बेंज इंडिया के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो मर्सिडीज बेंज इंडिया के प्रबंध निदेशक और सीईओ बने हैं संतोष अय्यर। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं संतोष अय्यर, यही मर्सिडीज बेंज इंडिया के नए एमडी एंड सीईओ बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय रेलवे ने कहाँ मेघदूत मशीनें लगाई हैं? तो अभी इंडियन रेलवे ने मुंबई स्टेशन पर मेघदूत मशीनें लगाई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये जो मेघदूत मशीनें लगाई गई हैं ये क्या करेंगी? तो ये हवा में जो जलवाष्प होती है उसको पीने योग्य पानी में कन्वर्ट करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक वैदिक तारामंडल का मंदिर कहाँ बनेगा? तो ये पश्चिम बंगाल में बनेगा। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। पश्चिम बंगाल के मायापुर में 100 मिलियन डॉलर की लागत से दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक वैदिक तारामंडल का मंदिर बनेगा। अब पश्चिम बंगाल, तो ये है मैप में पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की कैपिटल क्या है? कोलकाता। और कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? हुगली नदी के किनारे स्थित है। पश्चिम बंगाल की चीफ मिनिस्टर कौन है? ममता बनर्जी। और पश्चिम बंगाल के अभी प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? ला गणेशन। एक्चुअल में पश्चिम बंगाल के गवर्नर थे जगदीप धनखड़, लेकिन वो अब हमारे उपराष्ट्रपति बन गए हैं। तो अभी पश्चिम बंगाल के गवर्नर हैं ला गणेशन, और ला गणेशन एक और राज्य के गवर्नर हैं, मणिपुर के भी गवर्नर हैं। अच्छा, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन कोलकाता में किया जाएगा।
अंतर्राष्ट्रीय समुद्री भोजन शो की मेजबानी अभी कोलकाता करेगा। एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप अभी कोलकाता में शुरू हुआ। पश्चिम बंगाल ने विश्वविद्यालयों के कुलपति के रूप में अभी मुख्यमंत्री को नियुक्त करने का निर्णय लिया था। पश्चिम बंगाल को अभी शिक्षा के क्षेत्र में स्कॉच अवार्ड मिला है। अच्छा, डोल उत्सव, इसे डोल यात्रा भी कहते हैं, ये पश्चिम बंगाल में मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिस दीवा यूनिवर्स 2022 कौन बनी है? तो देविता राय, ये अभी मिस दीवा यूनिवर्स 2022 बनी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं देविता राय, ये कर्नाटक की हैं और अभी ये मिस दीवा यूनिवर्स 2022 बनी है। अच्छा, यहाँ पे एक नाम लिखा है सिनी शेट्टी, ये फेमिना मिस इंडिया 2022 बनी थी। एक नाम ये लिखा है खुशी पटेल, ये मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश का सबसे बड़ा युद्धपोत H M S Prince of Wales क्षतिग्रस्त हुआ है? तो H M S Prince of Wales ये यूके का सबसे बड़ा युद्धपोत है और अभी ये क्षतिग्रस्त हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये रॉयल नेवी का सबसे नया और यूके का सबसे बड़ा युद्धपोत है जो अभी क्षतिग्रस्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया के तीसरे सबसे धनी व्यक्ति कौन बने हैं? तो अभी गौतम अडानी दुनिया के तीसरे सबसे धनी व्यक्ति बन गए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अभी ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स में दुनिया के तीसरे सबसे धनी व्यक्ति बने हैं गौतम अडानी। अब इनसे ऊपर सिर्फ दो लोग रह गए हैं, एक टेस्ला के सीईओ एलन मस्क और दूसरे अमेजन के Jeff Bezos. Elon Musk first पे हैं, जेफ बेजोस सेकंड पे हैं और गौतम अडानी अब तीसरे नंबर पे पहुँच गए हैं। ये एशिया के पहले व्यक्ति हैं जो तीसरे नंबर पर पहुँचे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी एनसीआरबी रिपोर्ट के अनुसार बलात्कार के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो अभी एनसीआरबी की रिपोर्ट आई है, इसके अकॉर्डिंग बलात्कारों के मामलों के मामले में राजस्थान टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है, यानी कि 2021 में सबसे ज्यादा बलात्कार की घटनाएँ राजस्थान में हुई हैं। और महिलाओं के खिलाफ समग्र अपराध के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है। ध्यान रखना, महिलाओं के खिलाफ समग्र अपराध के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है और बलात्कार की घटनाओं के मामले में राजस्थान टॉप पर है। अच्छा, कल मैंने आपको बताया था कि आत्महत्याओं के मामले में महाराष्ट्र टॉप पर है। तो ये तीनों क्वेश्चन आप याद रखिए।
अब राजस्थान, तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अभी राजस्थान सरकार ने मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना शुरू की। राजस्थान सरकार ने स्नातकों के लिए टेक सेंटर का उद्घाटन किया है। संतोष कुमार सिंह को राजस्थान तकनीकी विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया। अच्छा, वीर दुर्गादास राठौर की प्रतिमा का अनावरण अभी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने राजस्थान के जोधपुर में किया। राजस्थान में पुष्कर में सैंड आर्ट पार्क बनकर तैयार हुआ है। भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत राजस्थान में आयोजित की गई और भारत का पहला सर्व महिला सहकारी बैंक राजस्थान में स्थापित किया गया। राजस्थान सरकार विधानसभा में स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पेश करेगी। अच्छा, राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है और केवलादेव घाना पक्षी विहार है। राजस्थान में मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व भी है। इतना आप राजस्थान के बारे में याद रखिए। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो अभी रोहित शर्मा टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी बने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मैक्सिमम स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में सुमंगलीला महोत्सव किस राज्य में मनाया जा रहा है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.